इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।
लोकाभिरामं रणरङ्गधीरं राजीवनेत्रं रघुवंशनाथं कारुण्यरूपं करुणाकरं तं श्रीरामचन्द्रं शरणं प्रपद्ये। श्रीरामचन्द्र कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं भवं भवानी मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। श्रीरामदूतं हम राम जी के राम जी हमारे हैं, हम
राम
हम राम जी के राम जी हमारे हैं, हम मेरे तो प्राण आधार हैं, मेरे तो प्राण आधार हैं, मेरे सब भगतन के रखवारे हैं, सब भगतन। हम राम जी के राम जी हमारे हैं, हम जो लाखों पापियों को तारे हैं, जो
जो लाखों पापियों को तारे हैं,
अधमन को उद्धारे हैं, जो
जो अधमन को उद्धारे हैं,
हम इनके सदा सहारे हैं, हम
इनके सदा सहारे हैं।
हैं, हम राम जी के राम जी हमारे हैं, हम।
राम जी के राम जी हमारे हैं।
माता रामो मत पिता रामचंद्रः स्वामी रामो मत्सखा रामचंद्र। सर्वस्वं मे रामचंद्रो दयालुः, नान्यं जाने नैव जाने न जाने। बंदौ श्री तुलसी के चरण जिनके न्यौ जग का, कलि समुद्र बूढ़त लख्यो, प्रगट सत सिया राम मैं सब जग जाने करमु प्रणाम जोरी।
जुग
राजा रामचंद्र भगवान की, द्वारिकाधीश भगवान की, भवानी शंकर भगवान की, श्री हनुमान जी महाराज की, पूज्यपाद गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज की।
की जय, जय, जय।
ओम नमः पार्वती पतये हर हर। परिपूर्णतम परमात्मा अकारण करुणा वरुणाले भगवान श्री राम को प्रणाम। शिव जी हनुमान जी को साष्टांग, बाबा को बारंबार वंदन। श्रेष्ठ महाभाग सुधीर श्रोता भाई बहन, इस कथा के प्रमुख यजमान हमारे यशस्वी प्रधान मुंबई श्रीमान गणेश कुमार जी अग्रवाल, बहुरानी राघव जी, कथा की रचना को संपादित करने वाले आर.के. मिश्रा जी, हमारे परम मित्र प्रकाश भैया, इस संस्था के संरक्षक मुंबई बाबूजी आदरणीय रामजस उपाध्याय जी, बिटिया वीरेंद्र भैया, हमारे सद्विचार परिवार के डॉक्टर साहब भी दिखाई पड़ रहे हैं आज, आपका भी स्वागत है, वकील साहब का भी। हमारी ठाकुर की बड़ी लाडली बहुरानी बाबू कृपा शंकर सिंह जी आज बिना बताए कथा में पधार गई है। हाँ, ये इंसिडेंट कर दिया। हमारी वार्ता के अनुसार इनको कल ही आना था, परंतु होता है। सभी स्नेही स्वजन जो आप यहाँ पधारे हैं आस्था के माध्यम से, जो आज भगवान की बाल लीला और प्रसंगों को नमन करेंगे, श्रवण करेंगे, सभी को बहुत बहुत वंदन। उत्सव प्रारंभ हुआ है। आइए देखिए ना कितनी अद्भुत लीला है। <clears throat> दुनिया में कहीं रहिए, जैसे गुजरात के लोग व्यापार के लिए प्रसिद्ध हैं, उसी प्रकार उत्तर प्रदेश के लोग भगवान की भक्ति के लिए प्रसिद्ध हैं।
गुजराती भाई कहीं जाएगा व्यापार सिखा देगा। मैं भी बार बार स्मरण आ जा रहा है, अमेरिका में गया था तो वहाँ कथा के बीच में भंडारा चल रहा था। हमने कहा भाई या तो कथा सुन लो या तो भंडारा खा लो। कथा भी चली रही है कि लाइन खड़ी हो गई। मैंने कहा भाई यदि आपको कथा श्रवण करना है तो ये भोजन वाला प्रोग्राम बंद करके प्रसाद वितरण करो। खैर वहाँ के प्रधान जी जगदीश बाबू ना, हाँ, बड़े भक्त थे, वो है तो गुजराती लेकिन भागवत भाव है उनका।
जगदीश पटेल।
कहा महाराज श्री कल से प्रसाद बटेगा, कथा श्रवण होगी। तो उसी प्रकार हम लोग दुनिया के किसी भी कोने में जाते हैं भाई तो सवेरे सांझ टुनटुनाना बंद नहीं करते। जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे, भगत जनों के संकट क्षण में
दूर करे
ओम जय।
जगदीश हरे।
और इसका प्रमाण दर्शन करिए कि भगवान जब जब भी आए वो पूर्णावतार भारत के उत्तर भाग में, उत्तर प्रदेश हिमालय की गोदे में आए। भगवान भी लीलाधारी है। कल्कि अवतार भी संभलपुर ग्राम मुरादाबाद जिले में होना है, कलयुग के चौथे चरण में होगा। प्रातस्मरणीय पूज्यपाद गुरुदेव भगवान कहते हैं कि कल्कि भगवान जब आएंगे तो उनका विवाह वैष्णो देवी के साथ होगा। देखिए, शास्त्र को पढ़िए और मेरे भगवान गुरुदेव भगवान जो कह दे उसको शास्त्र मानकर स्मरण रखिए। शास्त्र से विरुद्ध वो बोलते ही नहीं। लिखा पढ़ी नहीं होगी, श्रुति सम्मत नहीं होगा तो वो बोलेंगे नहीं। वृद्ध कोई कह देगा तो बोलेंगे नहीं, चाहे सर्वस्व समाप्त हो जाए। बोलेंगे वही जिसका श्रुति में प्रमाण है। ये मानस क्या है? नाना पुराण निगमागम सम्मतम यद। नाना पुराण निगम, पुराण माने पुरानी कथाएं जो हमारे पूर्वजों की हैं वो पुराण हैं। 18 पुराण है, 18 उपपुराण हैं, 4 वेद हैं, 4 वेद के उपांग हैं। इन्हीं के अंदर जो अध्ययन के मूल बिंदु हैं वो 6 शास्त्र निहित हैं। 18 उपनिषद हैं, 18 स्मृतियां हैं, 108 उपनिषद में 11 प्राप्य हैं, और संत महापुरुषों के जो भाव वचन भक्तमाल आदि ये सब महाभारत, रामायण और मानस ये इतिहास ग्रंथ हैं। ये हमारी प्रॉपर्टी है। किसकी? मैं किसी का विरोध नहीं करता, परंतु सनातन धर्मी होने के नाते हमारी इतनी संपदा है जितना हमने आपको सुनाया।
प्रथमतया तो ये निश्चय होना चाहिए हृदय में कि हम क्या हैं। क्या हैं? हम सनातन धर्मी हैं। <clears throat> पंचदेव उपासना करेंगे और अपने भगवान का Bhajan करेंगे, दूसरे के भगवान की निंदा नहीं करेंगे। तुम्हें उजाले मुबारक, हम अपने घर में खुशी हैं। सनातन धर्मी किसी की निंदा नहीं करता, अपनी प्रशंसा भगवान की करता। अभी श्रावण मास, आहा, शिव जी को समर्पित। आने वाले कुछ दिन में पितृपक्ष, पितर देवताओं को समर्पित, देव पक्ष, देवताओं को देवी को समर्पित। ये क्या है? ये हमारी थाती है। अभी माताओं का व्रत प्रारंभ हो जाएगा और फिर वर्ष भर माताएं व्रत करती रहती है। चैत्र रामनवमी तक व्रते चलता रहता है। लेकिन आश्चर्य है, देखिए, सनातन धर्म के किसी व्रत में अभी अभी वो क्या लिखा पढ़ी में आया है ना, जनसंख्या जनगणना हुई है, 90%, 98%, 89%, हम कहते हैं 80% सनातन धर्मियों के लिए भारत सरकार के पास कोई योजना नहीं है। जब भी चुनाव होता है तो अप्रैल के महीने में नवरात्र की तिलतिलाती धूप में होता है। हम लोग व्रत में हाय हाय जय जय होता रहता है। विद्यार्थी परीक्षक परीक्षार्थी बनता है तो उसी समय सारी समस्याएं सरकार खड़ी कर देती है। अरे भाई, थोड़ा तुम दाएं बाएं भी देख करके कुछ किया करो, करते हो क्या? नहीं। क्यों? हमारा स्वभाव शांत है। आपने वो कथा सुनी होगी, एक माई के दो बच्चे थे, एक उत्पाती था, एक लायक था। लायक माई के साथ जाके काली जी का पूजा करे और उत्पतिया जाके कूड़ा कबाड़ काली जी के ऊपर डारी आवे। तो काली माई एक दिन वाणी बोली कि माई, उत्पतिया के संहार अनत हम निमन के खाइब। तो माई बोली कि काली माई, यदि खाना ही है तो उत्पतिये को खा डालिए, इसको तो रहने दीजिए, मेरी आज्ञा मानता है। काली माई बोली ना, हम नंगा के खा के क्या करो। सनातन धर्म की आवाज इसीलिए तंत्र के कान तक नहीं जाती है क्योंकि हम लोग हर स्थिति में शांत रहे, शांत रहे।
और देखिए, शांत तो रहिए, एकदम शांत, कोई तंत्र का विरोध क्यों करना, <clears throat> परंतु जो जहां है हमारी बात को समझे, कहे, सुने। ऐसा कोई विद्वान भारतवर्ष का नहीं है, चाहे वो वेदांत को मानने वाला हो, चाहे श्री संप्रदाय का हो, शैव को माने, शाक्त हो, श्री ramcharit manas जी की चौपाई न बोलता हो। सब बोलेंगे, सब गाएंगे, न बहुत गाएंगे तो ये अवश्य गाएंगे, बड़े भाग मानुख तन।
पावा।
वेदांत पूरे नहीं होगा, क्योंकि ये तो रस है। यह रस है, राम लीला रस है, ramkatha रस है, राम भक्ति रस है, और भगत रससिक्त भाव का जीव है। हमारे आपके जीवन में यह उत्सव उत्साह को बढ़ाने वाला हो। राघव जी से प्रार्थना, कल हम आप स्मरण किए थे, माँ बड़ी अम्बा के कक्ष में मेरे सरकार प्रत्यक्ष भय, भय प्रकट कृपाला दीन दयाला, मेरे ठाकुर प्रकट भय।
कृपाल दया
ध्यान रखिएगा, भगवान जन्म नहीं लेते, भगवान प्रकट होते हैं, और जो जन्म लिया वो स्वयं भगवान नहीं हो सकता। आप संबोधन कर सकते हैं, भगवत तुल्य कह सकते हैं, भगवान कह सकते हैं, उसको ये बोध ना हो कि मैं भगवान हूं। और जहां बोध भया तो कठिनाई है साहब। सरकार प्रत्यक्ष हो गए, भुजाओं में आयुध चरने लगे, मां का विवेक जगा। मां ने पूछा, प्रभु लोग कैसे विश्वास करेंगे आप आए, आप तो 15 वर्ष के होके आ गए। भगवान ने कहा, मां मुझे बहुत लीला करनी है। तो मां ने कहा, पहले की जय शिशु लीला। यहीं से प्रारंभ होता है। हम आप जितने लोग हैं ना, सब जगह बड़े हो जाइए। जैसे हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे हमारे सामने बड़े न हो, उसी प्रकार हमारे माता पिता भी चाहते हैं कि हमारे बच्चे हमारे सामने बड़े बच्चे बने रहिए।
न हो।
बच्चे बने रहने का बड़ा सुख है। बड़े सब जगह बड़े हो, माता पिता के सामने बड़े न हो, इसका सुख मिलेगा। हाँ हाँ करो, समझो आप।
आनंद कैसा हुआ? दशरथ पुत्र जन्म सुन काना, मानो ब्रह्मा नंद
नंद समा
परमानंद पूरी मन रा
पूरी राजा
कहा बोला बजा। एक बड़ा अद्भुत चिंतन प्रातस्मरणीय पूज्यपाद गुरुदेव भगवान ने यहां दिया। क्या इस पर मैं फिर चर्चा किया है, सरकार आपने ये बात कही, ये मेरे समझ में नहीं आ रही। गुरु वशिष्ठ कह गयऊ हकारा, गुरुदेव भगवान के पास हकारा गया। गुरु वशिष्ठ कह गयऊ हकारा, आए द्विजन सहित नृप द्वारा।
कहाँ द्विजन नृप द्वारा।
गुरुदेव भगवान वशिष्ठ जी को बुलाने के लिए हकारा भेजा गया। अपने यहाँ गांव बाबूजी हकारा होते हैं, जाके बुला ले आओ। गुरुदेव ने यहाँ एक नया चिंतन दिया है। देखिए ये पंक्ति में क्या अर्थ है। जब हमको कोई बहुत बड़ी खुशी प्राप्त होती है, प्रसन्नता प्राप्त होती है, तो उस प्रसन्नता को अपने प्रिय से, श्रेष्ठ से कहने के लिए हम माध्यम नहीं ढूंढते, हम खुद ही वो प्रसन्नता देना चाहते हैं। कितनों रोको रोकात नहीं है। अरे चक्रवर्ती जी को जो प्रसन्नता प्राप्त हुई वो गुरु कृपा से प्राप्त हुई। तो महाराज ने बाजा वालों को बुलाया, बाजा बजने लगा और श्री चक्रवर्ती जी महाराज स्वयं दौड़ते दौड़ते गुरुदेव भगवान की कुटिया पर चले गए। गुरुजी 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 गुरुजी, क्या अब गोड़े में गिर पड़े हो। गुरुजी समझ गए, क्योंकि अगले देखिए अर्धाली क्या कहती है, आए द्विजन सहित नृप।
द्विज द्वार।
गुरुदेव भगवान के श्री चरण में जाकर प्रणाम किए, गिर पड़े हो। अपने भाषा में कहें तो एकदम फाटी पड़े गोड़े में। गुरुजी गुरुजी गुरुजी। और फिर गुरुजी ब्राह्मण देवताओं को लेकर राजन द्वार पर आए। आते ही अनुपम बालक देखे, रूप राशि गुण कही। अनुपम बालक जिसकी कोई उपमा नहीं। मनु जी महाराज से प्रभु ने क्या कहा था? आप सरिस नृप तव हो, अपने जैसा मैं कहां ढूंढूंगा, मैं ही आपका पुत्र होके आ जाऊंगा। भगवान ने आ गए तो ये अनुपम जिसकी कोई उपमा नहीं। लाला का रूप, उसका गांभीर्य, आहा। बालक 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 छोटा सा शिशु दर्शन देता है, हो कितना आनंद हो जाता है। उसकी निर्मलता, सहजता, शीलता, रूप आकर्षित कर लेता है। कोई कोई बच्चे तो वैसे आकर्षित कर लेते हैं तो भूलता ही नहीं है। यहां कहने में नहीं आता, फिर भी उत्सव को आगे बढ़ाना है। नंदी मुख सराध करी जात करम सब, हाटक धेनु बसन नृप विप्रन। मैं बारंबार एक बात निवेदन करता हूं, उत्सव कभी दरिद्रता भाव से नहीं करना चाहिए, उत्साह से करना चाहिए। और भगवान का उत्सव तो और उत्साह से करना चाहिए। लुटा दो आज सर्वस को, गुरुदेव भगवान का भक्ति गीत सुधा, सर्वस्व लुटा दो, सब कुछ। हाटक माने सोना, धेनु माने गौ माताएं, रत्न, हीरा मोती जवाहरात आदि, वस्त्र, अन्न, सब ब्राह्मण देवताओं को जो यथा योग्य था सबको आदि पाया। नगर का अद्भुत श्रृंगार भया, आकाश से पुष्प की वृष्टि हो रही है, सब लोग मगन हैं, आनंदित हैं।
प्रसन्नता कहने में नहीं आती। माताएं दर्शनार्थ उपस्थित हैं, सखियां उपस्थित हैं, वंदी जन लोग वृदावली गान कर गदगद हो रहे हैं। जिसने जो मांगा नहीं मांगा वो भी प्राप्त हुआ, और जिसने पाया उसने रखा नहीं, वो भी अर्पित कर दिया। जे ही पावा राखा,
राखा नहीं
मृग मद चंदन कुंकुम की मची सकल बेथे।
चा
आनंद हो गलियों गलियों में अबीर गुलाल उड़ने लगे। आनंद का प्रवाह तो वैसे चलता है ना। उत्साह में रहने पर उत्साह को रोक कर उत्सव मनाने से अच्छा है कि न मनाए। उत्सव उछाह तिन कहूं सदा,
उछा
ऐसे उत्सव करना है। किसी कथा में हम लोग थे, जन्म महोत्सव मनाने जा रहे थे, तो आयोजकों से कहा गया भाई उत्सव है। बोले यहाँ कुछ नहीं होता, 22 साल से कथा करवा रहे हैं हम लोग, कभी कुछ नहीं होता। हमने कहा यार सब दरिद्र लोग आए होगे, तुम उत्सव करो। अब कुछ लोगों को तो भगवान ने जैसे अधिकार पत्र दे के भेजा होगा, कुछ भी हो एकदम बैठे रहना, हिलना मत। अरे भाई घर में भी आप उत्सव करो तो उत्साह से लबरेज भरे रहो। पैसा लुटाना उत्साह नहीं है, आपकी उत्सव के प्रति उत्साहपूर्वक जो व्यवस्था है वो उत्सव है। कितने उत्साह में, कितने प्रसन्न भाव से हम उत्सव में सम्मिलित हो रहे हैं, ये उत्सव का भाव दर्शन देता है। श्री अवध में आप जन्म महोत्सव में पधारो। जन्म महोत्सव की कथा है, जहां श्री रामार्चा मंदिरम श्री राम वल्लभा कुंज में निर्माणाधीन है। आइए, एक खंड ठाकुर जी पूरा करेंगे तो 3-4 स्टेप में है। आपको श्री अवध आकर ऐसा आनंद होगा हो, अरे चैत वाला आनंद, जो ठाकुर के उत्सव में, ठाकुर के पधारने पर, प्रकट होने पर उत्सव भया। अरे महापुरुष लोग आज भी वही आनंद प्रदान कर दे। गृह गृह बाज बधाव शुभ प्रगटे सुषमा,
कन
घर सवंत सब जा।
नगर नारी नगर नारी नर। अभी तो मेरे सरकार प्रगटे। ठाकुर के प्रकट होने का प्राकट्य उत्सव चली रहा था कि इसी के केंद्र में कैकेय सोता सुमित्रा दो, कैकेय सोता सुंदर सुत जनमत भयो,
सुंदर सुत जनमत भयो,
वह सुख संपत्ति समय समाजा,
वह सुख संपत्ति समय समाजा।
कही न सकई शारद अहि राजा,
कहि न सकई शारद अहि राजा।
अवधपुरी सोहई यही भांति,
अवधपुरी सोहई यही भांति।
प्रभु ही मिलन आई जनुराती, प्रभु ही मिलन आई
जनुराती,
प्रभु ही मिलन आई,
जनुराती,
प्रभु ही मिलन आई।
जनुराती।
कैकेयी अम्बा ने एक और सुमित्रा अम्बा ने दो पुत्रों को जन्म दिया। सुंदर सुत जन्मत भय ओ, वह सुख कौन? जन्म का, उत्सव का, श्री अवध की संपदा। वह काल देखो आप, सुख का समय जो बीत जाता है बहुधा लौट कर वापस नहीं आता।
नहीं आता।
उसी का स्मरण रखना चाहिए और विपदा आए तो उसका धीरे धीरे विस्मरण करना चाहिए। वो नहीं रहा तो ये भी नहीं रहेगा। वह सुख, वह संपदा, वह काल और वह आनंदमय समाज, उसका वर्णन न सरस्वती मैया कर सकती है और न शेष नारायण कर सकते। ऐसा सुख बड़ा आपके हमारे जीवन में भी आता होगा वह सुख। जब हम सुख का स्मरण करते हैं ना तो दुख छोटा हो जाता है। मित्रता क्यों करनी चाहिए? मित्रता सुख को बढ़ा देती है और दुख को घटा देती है। जिसके पास 5 मित्र हों वो धरती का सबसे बड़ा अरबपति है। 5 मित्र हों, सामान नहीं चाहिए, मित्रता चाहिए। कैसे हो? वो जो सोचे आप सोच लो, आप जो सोचते हो वो सोचते हैं। कल हमारे परम मित्र कैलाश भैया झांसी का फोन आया, मैंने किया था पहले, फिर आया, कथा सुन रहे थे। बोले महाराज श्री कुछ सुना, कुछ समझा, कुछ देखा, कुछ बुझा, कुछ बातें चित्त में आई, आती हैं। हम लोग कथा में क्या कहलाते हैं राघव जी, क्या व्यासपीठ कहलाती है, क्या बाबा की कृपा कहलाती है। कोई पढ़ लिख के तो बोलना नहीं है, जो बुलाते जाते हैं वो बोलते जाते हैं। पहले पढ़ लिख के कहते थे, सोचते रहते हैं सहजता से। क्योंकि इस बार जब हम आए हैं तो मुंबई में कोई मन में दुख भी है। हमारे परम मित्र चेयरमैन साहब बाबू आरपी सिंह साहब के एक ही बेटा था, रहा नहीं वो, तो थोड़ा सा मन भी मेरा क्लांत है इस कथा में, मुझे नित्य वहाँ जाना पड़ता है। लौट के आओ तो फिर वही चेतना रहती है। अपनों के साथ कोई ऐसी घटना घट जाती है ना तो उसका विस्मरण नहीं होता। लाख ब्रह्म ज्ञान बघारो लेकिन वो जाती नहीं बात।
और जहाँ मन बुद्धि चित्त एक ही भाव में रहता है वहाँ तो और कष्ट होता है। और हम लोग कथाकार होने के नाते इतने सिद्ध भी नहीं हैं कि कुछ भी हो ब्रह्म ज्ञान बघारते चलेंगे, संभव नहीं है। बेटी विदा होती है तो आंसू भी निकलता है, बहू को देखते हैं तो प्रसन्नता भी होती है, सब होता है। बाबूजी को माँ को कथा सुना रहे थे परशुरामपुर में, दैव योग वसात कथा के बीच में ही माँ की तबीयत बिगड़ी और वो श्री अवध में वो महाप्रयाण कर गई। और मेरे कथा जीवन में पहला दिन ऐसा था कि हम लोगों ने कथा के सत्र में दिन भर घाट पर ही खड़े रहे। प्रमोद भैया ने कहा भी कि महाराज श्री कैसे क्या करेंगे, हमने कहा करेंगे, कल से करेंगे। तो हरि लीला है, आना जाना किसका कब हो क्या कहा जाए, तो संयोग है, परंतु अवसर तो है ना। तो जिस प्रकार से हम किसी के सुख में सुखी हो लेते हैं, उसी प्रकार दुख में थोड़ा अपना है तो उस भाव में हमको समाहित होना पड़ता है, आपको भी होना पड़ेगा। और देखो, मित्र वही है जो सुख में बराबर सुखी हो न हो, दुख में बराबर दुखी होना चाहिए। हाँ, विपत्ति काल कर सतगुण नेहा, मेरे प्रभु के श्रीमुख वचन हैं, विपत्ति काल कर सतगुण नेहा, 100 गुना प्रेम करे, श्रुति कह संत मित्र गुण एहा, निज दुख गिरि सम रज करी जाना, मित्र का दुख रज जाके असिमति सहजन आई, ते सठ कत हठ करत मिताई।
संत मित्र एहा रज कर जाना मित्र मेरु समान। हठ मिताए
सुख में तो सब सुखी हो लेते हो, आपके पास ऐश्वर्य होगा, श्री होगी, ब्रह्मचर्य होगा, व्यवस्था होगी, 50 मित्र दर्शन देंगे। आप जब सड़क पर खड़े रहेंगे तो वही होगा जो आपका अपना है। बड़ा कठिन है, बहुत कठिन है। लक्ष्मण भैया कहते हैं प्रभु समर्थ कौशलपुर, भगवान नहीं कहते हैं, क्योंकि भगवान 14 वर्ष तापस वेश विशेष उदासी।
राजा।
निषाद राज गुह से कहते हैं मित्र देखो, आप मित्र मानो न मानो, 14 वर्ष हम वन में रहेंगे। तो निषाद जी ने कहा प्रभु आप जैसे भी रहेंगे हम आपके सखा हैं।
विभीषण जी शरण में आए तब भी भगवान ने सखाई भाव बना के रखा, अलग नहीं किए। भगवान का स्वभाव है। और हम आप कथा सुनते गाते हैं तो हमारा भी यह स्वभाव होना चाहिए कि हम जिसके साथ मित्रता का निर्वाह करें, लाभ के लिए नहीं, लोभ के लिए भी नहीं। अरे या तो वो जाएगा तब हटेंगे, या तो हम जाएंगे तब हटेंगे। ऐसा भाव बना के रखो, यही राम भक्ति है। ये तिलक लगाना, पटका डाल लेना, रामनामा पहनना, ये भक्ति नहीं है। आपका जीवन भक्ति है। हम जीते कहाँ हैं, हम जाते कहाँ हैं। हम जी पा रहे हैं क्या राम जी को? और जी नहीं पा रहे हैं तो लाख आप राम जाप करो, आपका कुछ हित होना नहीं है। क्योंकि प्रभु ने कहा जाके असीमति सहजन आई।
आई।
भगवान ने किसी को इस बात के लिए दबाव में नहीं लिया कि आपको वही करना होगा जो हम चाहते हैं। न, किसी को भगवान ने नहीं कहा और कहना भी नहीं चाहिए। हर व्यक्ति को भगवान ने स्वतंत्रता प्रदान की, आप अपने हिसाब से रहो भाई। राजदीन सुग्रीव कह अंगद कह जोराज, भगवान चातुर्मास व्यतीत किए, दिन रात मिलाकर 4 माह सुग्रीव मिलने नहीं आए।
सुग्रीव कह अंगद कह युवराज।
भगवान ने कभी त्रास का सोचा भी नहीं। क्यों? मित्र है, स्वभाव है।
भय दिखाए।
जीव अपने स्वभाव से मजबूर है साहब, बदल नहीं सकते आप, भगवान नहीं बदल सके। सुग्रीव तो दर्शन किया। भगवान ने मित्र धर्म का पहले इसलिए उपदेश किया कि सुग्रीव हमारी योजना, हमारे व्यवहार कार्य को संपादित करेंगे। कहा भी था सब प्रकार करी हूं सेवकाई जेहि विध मिली, लेकिन भगवान को कहना पड़ा सुग्रीव वहु सुधि मोर
कहूँ सेवकाई जेपिद मिले जानकी आए। सुधि मोर बिसारी
बिसारी पावा राज कोशपुर।
नारी।
दोष नहीं है, लपट जाना स्वाभाविक है। मैं तो बारंबार एक बात कहता हूं, आपसे भी कह रहा हूं कि आप कथा कहो नहीं, सुनो सुनो गुनो और भाई रहने का अभ्यास करो। जिससे लाभ हो वो हमारा है और जिसके साथ हमारा हानि हो वो हमारा मित्र नहीं, शत्रु बन गया। ये जीवन राम का जीवन नहीं है। लाभ अलाभ हर स्थिति में जो हमारा है हमारा है। ये सरकार का स्वभाव है। आगे की पंक्ति, सरकार अकेले नहीं आए, तीन भाई और आए, अनशन सहित मनुज अवतारा।
अवतारा।
सूर्य वंश में अवतार लेंगे, भगवान अवतरित हो गए। श्रेष्ठ कक्षा से भगवान नीचे की कक्षा में आ गए, निराकार प्रभु नराकार होके आ गए। और ध्यान रखिएगा, कोई श्रेष्ठ नीचे वालों को समझाने के लिए, शिक्षण देने के लिए जब अपनी कक्षा छोड़कर नीचे आता है तो अपने स्वरूप ऐश्वर्य से नीचे नहीं आता है, वो वहीं रहता है। जैसे हम व्यासपीठ से उतरकर आपके साथ बैठ जाएंगे तो हम उत्पात में नहीं बैठेंगे, टेलीफोन नहीं सुनने लगेंगे, हम चुपचाप कोई कथा बांचेगा, राजन ही बैठ के बांचेंगे तो हम सुनेंगे इनको श्रद्धापूर्वक। पिताजी नीचे दरी पर बैठ गए और बेटा कुर्सी पर बैठ गया तो बेटा पिताजी न हो जाएगा, न वो बेटा हो जाएंगे, पिताजी पिताजी ही रहेंगे। श्रद्धा वैसी ही रखनी पड़ेगी। कुर्सी पर इसलिए बैठाया गया होगा, कोई व्यवहार होगा, हो सकता लड़का का ब्याह मंडप में बैठा हो, वो तो बाबूजी के दरिए बैठे के परी। आओ। इसलिए भगवान निराकार प्रभु साकेतवासी मेरे सरकार नराकार हो गए तो सरकार के स्वरूप ऐश्वर्य भाव जो खड़ेश्वर्य है उसमें कोई परिवर्तन नहीं है, वो तो संपन्न है, वो परिपूरित है। अब ये तीन और क्यों आए, ध्यान रखिएगा। बड़ी मधुर बात स्मरण में आई। कोई भी कार्य, कोई भी व्यवहार श्रेष्ठ जब संपन्न करने चलता है तो मेरे मन को, मेरे व्यवहार को, मेरी बात को कौन समझ सकता है, उसकी पहले रचना बनाता है। भगवान जानते हैं कि यदि हमको वन जाना पड़ेगा तो भरत जी गद्दी लेंगे, इसके पहले हमसे मिलने अवश्य आएंगे। मुझे वन जाना पड़ेगा तो राज, प्रजा, परिवार, माता पिता सब त्याग करके लक्ष्मण जी मेरे साथ अवश्य रहेंगे। बारे हिते निज हित पति जानी।
जानी।
ऐसा नहीं होता कि भगवान चले गए तो सब लोग घर में रह गए। तापस बेस विशेष उदासी, 14 बरिस राम जी वनवासी, हमको थोड़े मिला है। नहीं, तप में तपने की प्रवृत्ति उसमें होती है जो उस भाव को समझ सकता है। शत्रुघ्न जी भरत भैया की सेवा में, लक्ष्मण भैया प्रभु की सेवा में, और जगदम्बा जगज्जननी पारंबा मां भगवती सीता महारानी कहाँ अवतरित भई? अतो मिथिला में। क्यों? पुर नर नारी सुभग शुचि संता, धर्मशील ज्ञानी।
गुणवंता।
धर्मशीलों की नगरी है हो।
नहीं मैंने बैठते आपसे कहा, लाख कोई निंदा करे, लाख कोई ऐसा बतावे वैसा बतावे, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा, तीर्थों के राजा प्रयागराज अपने गांव के बगल में बसत है। हैं? तीनों लोक से न्यारी भगवान शिव के त्रिशूल पर विराजित नगरी काशी, जहां मरते शिव जी शोक रहित कर देते हैं, अपने गांव के गोइना में बसत है। बसत है ना? जहि दिन Ram Janam श्रुति गावहि, तीरथ सकल तहां चली आवहि। ये अपने घर में बसत है अयोध्या। हाँ बाबूजी। और ओकरे बाद जैसे गांव का नाम आवे, रहे लायक नहीं है उत्तर प्रदेश, तो कपार नहीं रहे लायक ससुर। अब आगा पैसे से मुक्ति मिलेगी? है? पैसा ने किसी को मुक्त किया है? पैसे से लीलावती में भर्ती रहिएगा, तबीयत भी नहीं सुधरेगी, मरे की मुक्ति काशी, प्रयाग और अयोध्या से मिलेगी, यहां से न मिली तो। अरे मेरे प्यारे, ये मुंबई माया नगरी है और वो माया मुक्ति नगरी है। अयोध्या, काशी, मथुरा माया मुक्त नगरी है। अयोध्या में भजन करना आवश्यक नहीं है। अवध में बस बसिए बसिए, संत दर्शन होए। आह क्या कहना। प्रयाग, काशी, अयोध्या, मथुरा, चित्रकूट धाम, अति पावन, अति पुनीत, साधकों को सिद्धि देने वाला नैमिषारण्य में यहाँ बहुत है। तो वो लोग पता लगाई, ए गांव कहाँ है इनकहो, वहाँ बेटा बेटी के ब्याह करवा तो लोग पता लगाई, देखा तो लड़किया के माई के नेनेउरा कहाँ है। अभी हम लोग इतने विकसित नहीं हुए हैं कि कचहरी में कर लेंगे तो लोग भोजन करी तो रही हैं लोग, न जाए लायक न रहे लायक, छोड़ा। अभी भी हम लोग के रक्त में वही बह रहा है। हम इतने एडवांस नहीं हैं कि मिट्टी ही भुलाई जाए हो, और भगवान न करे सबकी तरह हम लोग की मिट्टी के लोग भी एडवांस हो जाएं। इतना एडवांसनेस अच्छी बात नहीं है। हम लोग गंवारे अच्छे हैं हो, गंवारे बढ़िया हैं। तो विकास विनाश की नींव पर कदापि नहीं होना चाहिए, सावधान रहना चाहिए। यही मूल है, मूल में भूल न हो। देखिए, भगवान आए, सपरिकर आए, भरत जी को लाए, शत्रुघ्न भैया को लाए, लक्ष्मण भैया को लाए। आप भरत जी के चरित्र में दर्शन करेंगे, राम जी को छोड़कर कुछ सोचते नहीं। मोरे सरन राम की पनही।
राम के पन है राम
मिलेगा कहीं? मिलेगा हा? कहीं नहीं मिलेगा। गुरु पितु माता भाई बंधु मैं किसी को नहीं जानता हूं प्रभु, मोरे सबोई एक तुम स्वामी। लक्ष्मण जी कहते हैं मैं किसी को नहीं जानता हूं, मेरे आप ही भगवान हैं। बस कल की कथा का आप दर्शन करेंगे। कल Dhanush Bhang होगा, विवाह महोत्सव हम लोग मनाएंगे, दर्शन करेंगे आप। क्या कहते हैं लक्ष्मण भैया। जनक जी महाराज कैसे अतो ब्रह्मवेत्ता, जिनका मन ब्रह्म भाव में अवस्थित रहता है। केवल एक बात जनक जी ने कही, वीर विहीन मही मैं।
जानी
लक्ष्मण जी एकदम आवेश में आ गए। रघुवीर के रहते वीर विहीन, क्या अर्थ है? अरे भाई गलती हो गई। यही नहीं, भगवान से आकर जब संवाद आवेशावतार परशुराम भगवान ने भी किया तो वहां भी लक्ष्मण जी एकदम आवेशित हो गए। नहीं, छुअत टूट रघुपति हीन मुन बिनु काज करिय कत।
दोष रोष।
ये तो रहनी चाहिए, अस्मिता का स्मरण बराबर होना चाहिए, सर्वकाल होना चाहिए। <clears throat> हम अपनी कमियां तो देखते हैं यार, कभी अपनी अच्छाई का भी दर्शन किया करो। जो ममता, जो स्नेह, जो अनुराग, जो प्रेम, आप बताइए। उत्सव का आनंद मनाने आप स्वतः आ गए हैं, एक दूसरे से जानकर आ गए हैं, अथवा टेलीविजन के स्क्रीन पर देख के आ गए हैं। 10 रुपया भी प्रचार में है, दो चार होर्डिंग अगल बगल लगी होंगी। क्यों आ गए? अपने वाले प्रेम भूषण और अपनी वाली राम कथा आ गए ना। हमें नहीं, कई लोग कह रहे पते नहीं चलेगा। अरे पता <laughs> पता तो चल ही जाएगा, भगवान की कथा का पता क्यों नहीं चलेगा हो? देखा पता चल गया, अरे तीनों लोक को पता चल गया, सरकार आए।
सरकार आए, मास दिवस कर दिवस भा मरम न जाने। भगवान जब श्री अवध में मां के अंक से प्रकटे, एक माह सूर्य भगवान खड़े रहे। कहां? श्री अवध के ऊपर। क्यों? जिन भगवान से सूर्य भगवान को प्रकाश प्राप्त है वो भगवान आ गए, तो भगवान ने अपने तेज को आकर्षित कर लिया। मानो जैसे अब हम कथा सुना रहे हैं और 1 सितंबर को प्रातः स्मरणीय पूज्यपाद गुरुदेव भगवान नासिक आ रहे हैं, तो गुरुजी जब आ जाएंगे 400 किलोमीटर में, तो गुरुजी के जितने चेला हैं उनका आकर्षण कर देंगे, तो हमारो आकर्षण हो गया, हम एक को भाग जाएंगे। उसी प्रकार जिस प्रकार भगवान जब आए तो सूर्य भगवान का आकर्षण हो गया। क्यों? राम जी नामकरण में देखिए, हे तो कृशानु भानु, भगवान सबके कारण हैं, तो जो कारण आ जाएगा तो सबका आकर्षण कर देगा। सूर्य भगवान स्तंभित हो गए। अथवा तो एक माह तक उत्सव का आनंद जो था वह देखने के लिए सूर्य भगवान खड़े रहे। कैसे? जैसे हम लोग जब छोटे थे, मेला जाएं, बाजार जाएं, कोनो काम करने के लिए घर में कहा जाए जाएं, और खेल हो रहा हो, चाहे मदारी भालू नचा रहा हो, तो काम तो भूला जाते थे, वही देखने लगते थे। घर आते थे तो सेवा होती थी। भेजे काम के लिए, कहाँ कहाँ खड़े थे? हाँ तो मदारी आया था, देखने लगे थे। मदारी के लिए, मदारी। अब उनको क्या पता कि बचपन क्या होता है, बड़े तो डांटते हैं। उसी प्रकार सूर्य भगवान हमारे सरकार का उत्सव देखने के लिए, क्यों? मेरे वंश में ब्रह्म ने अवतार लिया। बाबा कहते हैं मां से, देवी यह रहस्य काहो नहीं, यह रहस्य
काहो
जाना, दिन मन चले करत गुण गाना, दिन मन चले करत गुण बाबा, और वे कहूँ निज चोरी, और सब गाइए। सुनो गिर जायति दृढ़मति तोरी, सुनो गिर जायति दृढ़मति तोरी।
काग भुसुंडी संग हम दो, काग भुसुंडी संग हम दो,
मनुज रूप
जानई नहीं को।
जय जय राम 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 जय जय
राम राम जय जय राम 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 जय जय राम राम
हरे हरे राम जय जय
राम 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 जय जय राम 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 जय जय राम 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 जय जय राम राम
जय जय राम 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 जय जय राम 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 जय जय राम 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 जय जय राम राम राम
जय जय राम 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 जय जय राम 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 जय जय राम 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 जय जय राम राम जय जय राम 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 राम राम
जय जय राम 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 जय जय राम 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 जय जय राम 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 जय जय राम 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 जय जय
राम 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 जय जय राम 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 जय जय राम राम राम
जय जय राम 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 जय जय राम राम
राम जय जय राम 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 जय जय राम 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 जय जय राम राम राम
जय जय राम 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 जय जय राम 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 जय
जय राम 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 जय जय राम राम।
काग भुसुंडी संग हम दो मनुज रूप जाने
दो नहीं को।
बाबा कहते हैं आप दृढ़मती हैं देवी, दृढ़मती। किसी को कोई छिपी छिपाई घटना बतानी हो ना तो उसकी थोड़ी प्रशंसा करनी ही पड़ती है, ऐसी नीति है। बाबा ने प्रशंसा किया माँ की, क्यों?
पढ़ाते समय, कथा सुनाते समय जो साथ बैठा हो उसके साथ कंसंट्रेट रहना चाहिए, जुड़ा रखना चाहिए। जैसे मैं भैया लोगों के साथ जुड़ा रहता हूँ ना, क्योंकि ये महसूस करें कि हम हूँ महाराज जितना महत्वपूर्ण व्यक्ति है, है ना। नहीं हम अपने बाँचें, और जब हम आपन बाँचें, ये लोग आपन बाँची, तो फिर हो ही गई ramkatha. असाची साची। आप 20 लोगों के साथ परिवार में बैठे हैं तो परिवार में सबके साथ आपका संबंध होना चाहिए, व्यवहार का, बात का। किसी को भी आप इग्नोर करेंगे तो मुश्किल होगी। सबके साथ टाइप रहिए, ये व्यवहार शास्त्र है। बाबा कथा सुनाते सुनाते कहते हैं, देवी आप दृढ़मती हैं, इसलिए आपको एक मैं ऐसी कथा सुनाऊं जो आपको बताया नहीं था। कहूं निज चोरी। चोरी क्या? दो लोग साथ हों और आप कोई व्यवहार अकेले कर जाएं, उसी का नाम चोरी है। समझ रहे हैं ना? जैसे आप दो लोग हैं, डॉक्टर साहब आप और डॉक्टर साहब जाके अकेले चाय पी आए, ये चोरी है। अरे पियते हैं कि कहाँ गए हो? हमारे टीम में कुछ लोग ऐसे हैं कि साथ ही रहेंगे, चाय पीना होगा तो 1 किलोमीटर जाएंगे, अकेले पिएंगे। हमको बताया जाता है तो हम कहते कोई बात नहीं, जीव का स्वभाव है। मनोजी महाराज, श्रद्धेय मनोजी कहते हैं, परिवार में रहकर जो अकेले खाता है वो चोरी का अन्न खाता है। अकेले न खाइए, बांट के खाइए। सब कुछ बांट के लेंगे ना, आपको प्रसन्नता होगी। बांटने में बड़ी प्रसन्नता है, छिपाने में मन भी दुखी होता है। थोड़ा थोड़ा बांट के। प्रातः स्मरणीय पूज्यपाद साकेतवासी स्वामी संत गोपालाचार्य जी महाराज, हम लोग 4-5 विद्यार्थी रहते थे। ऊपर से एक भगोने में भी दाल चावल साग आ गया, भोग लगा अध्ययना तो भगवान को, तो वो सबको थोड़ा थोड़ा दे के उसमें अपने पा लेते, थोड़ा थोड़ा सबको। और सरजू जल पी लिया गया, पेट भर गया। वहां मैंने देखा, सीखा, बांट के खाओ।
जिस परिवार में प्रसाद बंट करके पाया जाता है ना, उस परिवार में बच्चों की, बहुओं की, माँ की, पिता की, सबकी जो अंतस्थ फीलिंग्स है ना, ये और बढ़ती है, दृढ़ता को प्राप्त होती है। बांटिए, कमरे कमरे नहीं साहब। देखिए, यदि सुख कमरे कमरे में बट गया तो आप लिख लो, डायरी लिए हो तो लिखो, इसका मतलब समझ लो आने वाले 4 साल में परिवार बटेगा, कोई रोक नहीं सकता, ब्रह्मा जी नहीं रोक सकते। अरे भाई बटी गया, एगो खोखा में उजर का ई ले आए आ एगो खोखा में पियर का ऊ ले आए, ई एक कमरा में ऊ ऊ कमरा में, और जे न ले आ पाया ओकर लड़का दरवाजा पर खड़ा होके लुलुआ रहा है। तो बटी न बचा का है,
जी।
का बचा हो नहीं। कमरे कमरे न साहब, बीच में थोड़ा मिले, बीच में। देखो आप सुनते होंगे लेखा लेखी भूषण कहे देखा देखी आखन देखी। हाँ, कबीर बाबा कह गए, किसी ने पूछा आपकी बात लोग सुनते हैं मेरी नहीं सुनते हैं, तो उन्होंने कहा तुम कहते हो लेखा लेखी, कबीरा बांचे आखन देखी। इसलिए सावधान साथ रहना है तो कक्ष के अंदर बंद व्यवस्था बंद होनी चाहिए, नहीं तो समाप्त हो जाएगा। चोरी की कथा खुल गई। जब काकभूषणी जी नीलगिरी से आए तो हम भी उनके साथ श्री अवध चले गए। और यहाँ एक सिद्धांत आपको निवेदन करूं, कभी भी तीर्थ यात्रा करनी हो तो किसी को तब तक न बताइए जब तक पहुंच न जाइए। चलवा हो टिकट बनाए लिए हमारो, तो उनका प्रोग्राम फेल हो गया तो कहिए कि अब हमके छोड़ के तू जइबा, ल बाण बाण हो गए और पगहो ले गए, तो वो जइहे ना तो के जाए न दी हैं। इसलिए जब पहुंच जाइए तब कहिए कि हम तो आ गए, बोल सरजू मैया की जय, तब आप पहुंच पाएंगे। हम तो बताते नहीं। कई लोगों के टेलीफोन आए, SMS आए, महाराज नासिक कब पहुंचिए? पहुंचब 12 से 20 कथा बात, तो 12 के सवेरे पहुंचब, 20 तक कथा हुई। कथा कहाँ हुई? अब मेला कौन बड़ बा, ये बात तो पते चल जाई। हाँ, पहुंचिए, लेकर किसी को मत जाइए, जिसको ले जाइएगा वो आपको भी रोक लेगा। अरे भाई, जिसकी चुंबकत्व क्षमता अधिक होगी वो रोक लेगा, आपकी होगी तो आप घसीट ले जाएंगे। तीर्थ यात्रा करते रहिए, अकेले भंडार मत इकट्ठा करिए, नहीं तो सुरेंद्र बाबू की तरह रह जाएंगे, बद्रीनाथ भी नहीं जा पाएंगे कदापि नहीं। सावधान। माँ ने कहा हमको न ले गए अयोध्या जी। अरे बोले अब क्या क्या बताऊं मैं आपको, जल्दी में थे तो हम चले। ऐसा नहीं है। देखिए, <clears throat> तीर्थ यात्रा भगवत दर्शन में उसी को ले जाया करिए, कोशिश करके भी, जिसके बड़े प्रश्न न हो, जो गृहासक्त न हो। चल तो जाइब लेकिन एठे पहाड़ी रख ले हैं, ल अब एक व्यवस्था करा। नहीं नहीं नहीं, जेके जाए के वह पहुंची, जिसको बहुत समस्या हो उसके साथ न झुराइए। हाँ, बहुत अच्छा। कई लोग तो वही कहते हैं, चलबा हो हमारो संती डुबकी लगा ली है। ऐसे लोगों से कह आता तोहरे बाद फिर दक्षिणा वो पंडित जी मंगे तब दे दी है 11 11 500 के अलावा आवे जावे का भाड़ा चलने दीजिए। अरे ऐसा होता है क्या? हम खाएंगे दूसरे को थोड़ी मिलेगा। नहीं तो कहिए बाबा ने इसलिए नहीं साथ लिया कि बाबा ने संकोच पूर्वक कहा, देवी पिछली बार सती स्वरूप में आप साथ में गई थी, वहां तो भगवान दंडकारण्य में थे, यहाँ तो सरकार पालने में थे। तो मैंने सोचा तब मोह हो गया था, कहीं अब न हो जाए, इसलिए मैं संभाल दिया। आहा, माँ को संकोच हुआ। कथा आगे बढ़ी। मन संतोषे सबन करे जहां
तह
सकल तनय चिरजी।
बाबा तुलसीदास के।
थोड़ी देर चला दो। देखा लोग, आनंद का समय पता नहीं चलत। एक घंटा और बचल बाज की कथा का। ऐसा छोटा हो जाता है, आनंद का समय छोटा हो जाता है। और मैं आप सभी से, जितने श्रोता लोग उपस्थित हैं, सुन रहे हैं, प्रार्थना करता हूं, शरीर पर बहुत लोड रख के न चलिए, भार रख के।
मस्त रहिए, आनंद में रहिए। अरे भाई उतने स्वीकार करिए कि जिसको आप उठा सके। कितना आनंद है। कछुक दिवस बीते ये भांति, कछुक दिवस बीते जात न जानिय दिन अरु राति, जात
न जानिय दिन अरु राति,
नाम करण कर अवसर जानी,
नाम करण कर
अवसर जानी। भूप बोली पठये मुनि ज्ञानी,
भूप बोली पठये मुनि ज्ञानी।
कर पूजा भूपति असभाखा,
कर पूजा भूपति असभाखा।
धरिय नाम मुनि जो गुण राखा,
धरिय नाम
जो
मुनि गुण राखा।
इनके नाम अनेक अनुपा,
इनके नाम अनेक अनुपा।
मैं नृप कहब स्वमति अनुरूपा,
मैं नृप कहब स्वमति अनुरूपा।
मैं नृप कहब
स्वमति अनुरूपा। मैं नृप कहब स्वमति अनुरूपा।
नामकरण का समय आया, गुरुदेव भगवान को सादर बुलाया गया, पूजन किया श्री चक्रवर्ती जी महाराज ने, माताओं ने श्रेष्ठ आसन पर पधरा कर और कर जोर गुरुदेव भगवान से चक्रवर्ती जी ने विनय पूर्वक निवेदन किया, महाराज इन बालकों के जो नाम आपने गुण अर्थात विचार करके रखे हैं सो सुनाइए।
गुरुदेव भगवान बोलते भय, राजन इनके अनेक नाम हैं, मैं अपनी मति अनुसार आपको बुलाने के लिए एक एक नाम बता देता हूं, सुना देता हूं। ज्येष्ठ पुत्र, इनका नाम राम। आनंद के समुद्र हैं, सुख के खजाना है, सुख राशि है।
इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।